कहना ये है, यहाँ स्ट्रीट लाइट्स भी नहीं है। It is very difficult. Street lights नहीं है, रात को यहाँ चोरी होती है, पिक पॉकेटिंग होती है, गर्दुले होते हैं, हम लोग बिल्कुल बाहर नहीं निकल सकते। बारिश तो बात है कि खड्डे हैं, जो लोग यहाँ खड्डे में गिरते हैं, बच्चे खड्डे में गिरते हैं, रिक्शाएँ नहीं चल सकती, क्योंकि जितने भी लोग हैं, महिलाएं हैं, उनको फ्रैक्चर्स है, कमर में तकलीफ है, यहाँ बहुत सारी प्रॉब्लम है, यहाँ कोई सुनता नहीं है। बिल्डर बोलेगा मेरी जवाबदारी नहीं है, महानगर पालिका बोलेगा मेरी जवाबदारी नहीं है, क्योंकि जब तक सीरियसली अगर हमारे MLAs है, हमारे कॉरपोरेटर्स है, इस पर ध्यान नहीं देंगे। आज जो गाड़ियाँ जा रही है, लोग टैक्स भर रहे हैं, रोड टैक्स भर रहे हैं, तो हम इनको रोक भी नहीं सकते कि ये प्रीमाइसिस जो आती है तो हम लोग के बीच में आती है, क्योंकि टैक्स भर रहे हैं तो गवर्नमेंट को, BMC को, कॉरपोरेशन को ये रोड बना के देना चाहिए। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है, यहाँ के जो नगर सेविका हैं, MLA हैं, जो भी यहाँ के पदाधिकारी हैं, उन लोगों ने इसमें ध्यान देना चाहिए। एक दूसरे के ऊपर कीचड़ उछाल कर नहीं चलेगा। यहाँ सफ़रर कौन है, बच्चे गिरते हैं, यहाँ कोई कैमरेज नहीं है, कोई एक्सीडेंट होता है तो, यहाँ कोई क्राइम होता है तो कोई कैमरेज नहीं है। इसलिए मैं ये कहूँगी कि आप लोग इसको रिक्वेस्ट करो। और मैं सरकार से निवेदन करती हूँ कि जब इलेक्शन होता है तो आप लोग आते हैं, यहाँ वोट मांगते हैं। यहाँ जब यहाँ SHIV SENA की सरकार थी, SHIV SENA का CORPORATER था, तो जब ये रोड हैंडओवर भी नहीं था तब भी ये रोड बना के देते थे। लेकिन आज भाजपा की सत्ता है और मैं बोल रही हूँ, यहाँ जो नगर सेविका है उन्होंने ध्यान देना चाहिए। डेमोलेशन पे आप ध्यान देते हैं तो इस रोड पे क्यों नहीं ध्यान देते? यहाँ की POLICE हमारे काम नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ POLICE को भी इतना राइट्स नहीं है, तो कैसे काम करेंगे? POLICE वालों को भी यहाँ काम करने के लिए लाइट्स नहीं है, यहाँ डकैती हो रही है, गर्दुल्ले पकड़े कैसे जाएंगे? इसलिए मेरी सरकार से निवेदन है, महाराष्ट्र सरकार से निवेदन है, वैसे ही हमारे राज्य सरकार से निवेदन है, उन्होंने सीरियसली इस मामले में देखना चाहिए, क्योंकि ये रास्ता पूरा हाईवे क्रॉस करके एयरपोर्ट जाता है, लोग यहाँ ठगे जाते हैं, लूटे जाते हैं, कैसे POLICE काम करेगी आने तक? तो ये रोड पूरा जा रहा है, अपना हाईवे होकर सीधा एयरपोर्ट जा रहा है। तो ये जो लग्जरी रोड बनना चाहिए। अगर कोई मर रहा है, AMBULANCE में जा रहा है, तो उसको यहाँ वहाँ तक जाने तक उसका दम निकल जाता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इसके लिए ध्यान देना चाहिए। मैं ये सरकार से रिक्वेस्ट करूँगी। मैं भी एक सोशल एक्टिविस्ट हूँ, लेकिन दुख हो रहा है कि हम लोग इतने साल लोगों के लिए मर रहे हैं और यहाँ हम लोग के जो चुन के प्रतिनिधि जाते हैं वो काम नहीं करते हैं, किसी का सुनते नहीं हैं। तो उनको मैं यहाँ के सारी जनता की तरफ से ये अपनी आवाज़ पहुँचाना चाहती हूँ। धन्यवाद।